बालू और कीर्ति भूख के मारे दर दर भटक रहे थे।
दीदी, हमें तो भोजन कहीं नहीं मिल रहा, लगता है भूख से मर जाएंगे।
हाँ बालू, चल चल कर अब तो पैर भी थक गए हैं। हाँ, चल वहाँ पेड़ की छांव में थोड़ी देर बैठ जाते हैं। बालू और कीर्ति ने पास ही में एक पेड़ देखा और उस पेड़ के तले जाकर बैठ गए।
दीदी, ये अपनी कैसी जिंदगी है, पेट भरने के लिए दर दर भटकना पड़ता है। कुछ ऐसे भी लोग हैं जिन्हें इतना भोजन मिलता है कि वो पचा नहीं पाते, कितनी मेहनत करनी पड़ती है।
भाई, हर कोई काम पेट भरने के लिए ही करता है। चल कोई नहीं, अब यहीं बैठे रहेंगे तो भूख बढ़ती ही रहेगी, घटेगी थोड़ी। चल यहाँ से चलते हैं। वे दोनों उठकर वहाँ से जा रहे थे कि बालू ने दीदी को रोककर पीछे पलटकर उस पेड़ पर देखा तो पेड़ पर ढेर सारे आम लगे हुए थे।
आ? दीदी, जब हम यहाँ आए थे क्या तब पेड़ पर इतने फल थे?
हाँ, लगता तो नहीं बालू, पर इतनी देर में इतने सारे फल कैसे लग सकते हैं? इस समय तुम्हें अपना पेट भरना है और उसके लिए तुम्हें आहार की जरूरत है। फिर ऐसे में ये पेड़ कहाँ से आया, इस पर फल कैसे लगे, इन सब से तुम्हें क्या लेना देना। अब इस पेड़ पर फल लगे हैं ना, तोड़ लो और इन्हें खा लो, किसका इंतजार है। भूख से तड़प रहे कीर्ति और बालू ने तुरंत फल तोड़ लिए और उन्हें खाने लगे। बच्चों, मैं एक जादुई आम का पेड़ हूँ, इसलिए जब तुमने भूख की बात की तो मुझ पर अचानक से इतने सारे फल आ गए। बच्चों, क्या तुम मेरी एक सहायता कर सकते हो?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, बताइए ना क्या करना है।
तुम जैसे कई ऐसे लोग होंगे ना जो भूख से तड़प रहे होंगे, तुम उन सभी को मेरे पास लेकर आना, मैं अपनी जादू से उन्हें खाने के लिए फल दूंगी। हाँ, पर इसके लिए हमें जाकर ऐसे लोगों को ढूंढ कर लाने की क्या जरूरत। आप पर लगे फलों को हम टोकरी में भर के ले जाएंगे और जो भूखे होंगे उन्हें खाने के लिए दे देंगे। यूं टोकरी में भरकर सब में आम बांटने जाओगे तो उन्हें भी देना पड़ेगा जिन्हें इनकी कोई जरूरत नहीं। ऐसे में उन लोगों के साथ ये अन्याय हो जाएगा जिन्हें सच में इसकी जरूरत होगी, है ना? इसीलिए तुम दोनों जाओ और जरूरतमंद का पता लगाओ। जादुई आम के पेड़ के कहने पर बालू और कीर्ति गांव भर में घूमकर ऐसे लोगों का पता लगा कर आए जो सच में मजबूर थे और जिन्हें अन्न की जरूरत थी।
जादुई आम के पेड़ जी, वैसे तो सभी देखने में खुश नजर आते हैं, पर हर किसी के घर में कोई न कोई समस्या चल रही है। आस पड़ोस में पता चले तो उनका मजाक बनेगा, ये सोचकर कोई किसी को कुछ बताता नहीं। वे सभी फिर भी भूखे जीना पसंद करते हैं, पर किसी के सामने हाथ फैलाना नहीं। इसीलिए तो हम ये समझ ही नहीं पाए कि किसे सहायता की जरूरत है और किसे नहीं।
हम्म, तुम्हें ये बात समझ में आए तभी तो मैंने तुमसे ये काम करवाया। ऐसा तुम्हें लगता था ना कि सभी के पास सब कुछ है, पर तुम्हारी मदद करने के लिए कोई आगे नहीं बढ़ता, है ना? पर ये पर ये सत्य नहीं है, जो बाहर दिखता है वही सच नहीं होता। तुम्हें लगता है सभी के पास धन है कि लोगों की परिस्थिति बाहर से जैसी दिखती है, असल में वो उतनी सुंदर नहीं है। अब तक तुम दोनों ने जितने लोगों को कोसा है, उनमें से कई ऐसे सच में मजबूर लोग भी हैं जिन्हें खाने के लिए भोजन नहीं मिलता। क्या ये तुम दोनों जानते हो?
आपको जब इतना पता ही है तो आप उनकी किसी तरह मदद क्यों नहीं करती?
अभी अभी तो तुम दोनों ने कहा कि भले ही उनके पास खाने के लिए अन्न ना हो, पर वे किसी के सामने हाथ नहीं फैलाते। ऐसे लोगों के पास जाकर अगर कहो कि सहायता करना चाहते हो, तब भी उनका स्वाभिमान उन्हें किसी से मदद लेने नहीं देता।
हाँ तो एक काम करते हैं, उन्हें किसी से भी मदद लेना पसंद नहीं है ना, तो कुछ ऐसा करते हैं जिसे लगे कि प्रकृति खुद उनकी सहायता करना चाहती है। जिन्हें जरूरत होगी वो उसकी सहायता लेंगे और जिन्हें नहीं वो अपने दरवाजे बंद रखेंगे। क्या कहते हो?
हाँ, तुम्हारा सुझाव तो सही है, पर यह कैसे करें?
आप अपनी जादुई शक्तियों से आम रस की बरसात करवाओ, तब तो समझ में आ ही जाएगा कि किसे जरूरत है और किसे नहीं।
हम्म, ये सुझाव बहुत अच्छा है। आज ही मैं आम रस की बरसात करवाती हूँ। उस दिन शाम होते ही जादुई पेड़ ने आम रस की बरसात करवा दी। गांव के ऐसे कई लोग थे जिन्होंने अपने अपने घर से बर्तन लाए और आम रस उसमें भर लिया। थोड़ी देर बाद बरसात थम गई। जिन जिन लोगों ने आम रस भर लिया था, बालू ने उनके पास जाकर उनसे पूछा,
अरे रामू काका, आप इस तरह आम रस भरकर क्यों ले जा रहे हो?
बेटा बालू, जब भूख लगती है तब घर में अन्न का दाना नहीं होता। हर बार भूख लगने पर दर दर भटक कर आहार का बंदोबस्त करना पड़ता है। अब अगर घर पर ही आहार हो तो थोड़ा सुकून ही मिल जाए।
बालू वहाँ से निकलकर किसी और से पूछने चला गया।
रमा मासी, आप ये आम रस क्यों ले जा रही हो?
बेटा बालू, मैं इस आम रस को धूप में सुखाऊंगी और इसके पापड़ बनाकर फिर उन पापड़ को बेचकर पैसे कमाऊंगी। तब किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं होगी। फिर बालू ने तीसरे के पास जाकर पूछा,
मैं हाईवे पर खड़े होकर इस आम रस को बेचूंगा। इस तरह मैं पैसे कमा पाऊंगा ना। उन पैसों से मैं अपने बच्चों को पढ़ाऊंगा।
यूं हर किसी से आम रस लेने की अलग-अलग वजह जानकर बालू को बहुत अच्छा लगा। कीर्ति और बालू ये जानकर सीधे जादुई आम के पेड़ के पास चले गए।
आज आपने जो किया है ना, वो कोई छोटा मोटा काम नहीं किया। आपने गांव वालों की बहुत मदद की है।
हम्म, सभी नहीं, सिर्फ वो जिन्हें तुम मिल पाए। ऐसे कई लोग हैं जो अपने घर से बाहर निकले ही नहीं। इस तरह दुनिया में कई लोग हैं जिनके अलग-अलग कारण हैं, उनकी अलग जिंदगी है। इसीलिए हमें कभी भी इस बात की शिकायत नहीं करनी चाहिए कि कोई हम पर ध्यान नहीं देता। इस तरह जीना बहुत मुश्किल होगा। अब तो तुमने जान लिया ना अब जा सकते हो। पेड़ ने उन दोनों को अच्छा सबक सिखाया। उस दिन से कीर्ति और बालू ने ज़िंदगी से शिकायत करना छोड़ दिया। मेहनत करते और किसी न किसी तरह अपने लिए भोजन का इंतज़ाम खुद ही कर लेते और इस तरह खुशी से रहने लगे थे।
दीदी, हम बिन माँ बाप के हैं, इसलिए सभी हमारा बहुत मज़ाक उड़ाते हैं।
तुझे क्या हो गया है बालू? अभी तक तो तू कह रहा था कि भले हमारा कोई ना हो, हम खुश रह पाए इतना ही काफ़ी है। फिर अचानक ऐसी बातें क्यों कर रहा है?
हाँ, अब तक तो मैं यही सोच रहा था, पर मैं ऐसा अब नहीं सोच सकता।
तू साफ़ साफ़ कुछ कहेगा नहीं तो तेरी बातों का मतलब मुझे कैसे पता चलेगा?
हुआ क्या है ये तो मुझे तुम्हें बताना होगा।
बालू उसे कहीं ले जा रहा था। तो बिना कुछ कहे मुझे कहाँ लेकर जा रहा है बालू?
दीदी, थोड़ी देर तक तुम चुप नहीं रह सकती?
बालू सड़क के किनारे कूड़ेदान के पास गया और वहाँ पर प्लास्टिक बोतलों को इकट्ठा करने लगा। उसी समय एक औरत अपनी बेटी को लिए उसी रास्ते से गुजर रही थी। बेटा, देखा तुमने? मैं तुम्हें हमेशा पढ़ने के लिए कहती हूँ तो तुम पढ़ाई छोड़कर खेलने के लिए निकल जाती हो। अगर तुम ठीक से पढ़ाई नहीं करोगी तो देखो वहाँ वो लड़का कैसे कचरे से बोतलें उठा रहा है। तुम्हें भी आगे चलकर यही काम करना पड़ेगा। यूँ अपनी बेटी को समझाते हुए वो उसे लिए आगे चली गई।
सुन लिया ना दीदी, कूड़ा उठाने वाले को कितनी नीची नज़र से देखते हैं लोग। मैं तुम्हें एक और जगह ले चलता हूँ।
बालू कीर्ति को लिए एक दुकान के पास चला गया। जैसे ही दुकानदार ने उन दोनों बच्चों को दुकान की ओर आते हुए देखा,
अरे अरे, कहाँ चले आ रहे हो? दूर खड़े होकर बताओ तुम्हें क्या चाहिए। तुम जैसे भिखारियों को दुकान में आने दूँ तो ये चाहिए वो चाहिए का बहाना बनाकर बिना पैसे दिए ही चले जाते हो।
हम जैसे बच्चे यानी कैसे? क्या हम कोई बोर्ड लटका कर घूम रहे हैं जिस पे लिखा हो कि हम कैसे बच्चे हैं?
तुम्हारे सड़े हुए चेहरे और बेजान बालों को देखकर किसे समझ में नहीं आएगा।
मैं बस यही बताना चाहता था। चलो दीदी, और थोड़ी देर यहाँ रुकेंगे तो हम पर दया दिखाना तो दूर की बात, कहीं ये हमें डांट फटका कर भगा न दे।
कीर्ति और बालू वहाँ से चले गए। कुछ दूर जाने के बाद उन दोनों को एक खरगोश मिला।
दीदी देखो ना, वो खरगोश कितना सुंदर है। ऐसा कोई जानवर अपने पास हो तो कुछ समय के लिए अपना दिल बहला रहेगा, है ना दीदी?
हम्म, यहाँ हमारा पेट भरने के लिए ही हमें सूखी रोटी नहीं मिलती और तू चाहता है कि जानवर को पालकर उसे भी अपनी तरह भूखा मरने दे। देखना वो कितनी खुश है प्रकृति के परिसर में रहकर, उसे वहीं रहने देते हैं।
नहीं नहीं, मैं तो खरगोश को अपने साथ ही रखना चाहता हूँ। क्या पता उसके हमारे साथ रहने से हमारी किस्मत ही बदल जाए।
खरगोश को पकड़ने के लिए बालू उसका पीछा करने लगा। खरगोश फुदक फुदक कर एक पेड़ की छाल में जाकर छुप गया। बालू ने खरगोश की मांद में हाथ डालकर कहा,
कहाँ भाग जाओगे? अब तो तुम मुझसे बचकर कहीं नहीं जा सकते।
जैसे ही बालू ने पकड़कर हाथ बाहर निकाला तो उसके हाथ में एक सोने की बड़ी चैन थी। कीर्ति भी वहाँ पर दौड़ कर चली आई और हाथ डालकर उसने जान लिया कि उस मांद के अंदर और भी सोना पड़ा हुआ है। और क्या था, उन दोनों के हाथ जितना भी सोना लगा, उन दोनों ने उसे समेटा और अपने घर ले गए।
दीदी, लगता है आज अपनी किस्मत में इतना सोना लिखा ही था, तभी तो आज हमें वो खरगोश मिला।
तेरा किसी बात को लेकर इतना परेशान होना, फिर तेरा मुझे अपने साथ ले जाकर कुछ बातों को बताना, और फिर गांव भर घूमते घूमते हमारे रास्ते खरगोश का आना, और फिर हमें इतना सारा सोना मिलना। सच कहूँ तो मुझे ये सब कुछ एक सपने जैसा लग रहा है बालू।
हाँ दीदी, उस दुकानदार ने हमसे क्या कहा था? हमारे सड़े चेहरे, पुराने मैले कुचले कपड़े, है ना? अब मैं उसे मजा चखा कर आता हूँ दीदी।
तो ऐसा क्या करने वाला है बालू?
चलो दीदी।
बालू ने उनके लाए हुए सोने में से आधा सोना उठाकर आंगन में ले आया। उसे एक जगह रखकर उसने पास ही में आग जलाई। उसने सोने के गहने को पिघलाने के लिए आग में डाल दिया। फिर सोना जैसे ही पिघलने लगा, बालू ने उसे ठोक ठोक कर पतली तार बनाई। बहुत सारी सोने की तार बनाकर वो अपने घर में सिलाई मशीन के पास उसे ले गया।
दीदी, तुम्हारे पास एक फटा पुराना लहंगा है ना, वो लाना तो जरा।
बालू के कहने पर कीर्ति उस पुराने लहंगे को लेकर बालू के पास आई। बालू ने सिलाई मशीन की मदद से उस पुराने लहंगे पर सोने की तार सिलनी शुरू कर दी। वो फटा पुराना लहंगा सोने के लहंगे में बदल गया।
दीदी, अब तुम इस सोने के लहंगे को पहनकर जरा उस दुकानदार के पास तो चलना।
बालू के बनाए हुए सोने के ड्रेस को कीर्ति ने पहन लिया। तू भी मेरे साथ चलना।
नहीं दीदी, तुम ही जाकर आओ और मुझे बताना वहाँ क्या हुआ।
कीर्ति उस दुकानदार के पास चली गई।
अरे बेटा, तुम्हें क्या चाहिए बताओ तो। चलो चलो अंदर चलो, तुम्हें जो चाहिए खुद ही ले लो।
दुकानदार ने बड़े प्यार से उसे अंदर बुलाया। कीर्ति तुरंत वहां से निकलकर बालू के पास आई तो उस समय बालू सोने को पिघलाकर उससे तार बना रहा था। बालू बालू, उस दुकानदार ने मुझे शॉप के अंदर आने के लिए कहा और कहा कि तुम्हें जो चाहिए वो ले लेना। पहली बार मैंने किसी से सुना कि मैं किसी करोड़पति की बेटी लगती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है बालू। खुशी के मारे कीर्ति उछलने लगी। बालू भी ये जानकर बहुत खुश हुआ।